पूरे राज्य की नज़र आज सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हुई थी। क्या नेता, क्या अधिकारी, क्या आम लोग, हर कोई जानना चाह रहा था कि आज सुप्रीम कोर्ट में क्या होगा। अब क्यों सुप्रीम कोर्ट पर नज़र टिकी थी, इसी मसले पर हम बात करेंगे और बताएंगे कि आखिर सुप्रीम कोर्ट से क्या कुछ खबर निकल कर सामने आई और आप आगे क्या होगा। हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय हैं। संजय, बताइए कि सुप्रीम कोर्ट पर सबकी नज़र टिकी हुई थी, पहले तो नज़र क्यों टिकी हुई थी और वहाँ से क्या खबर निकल कर आई?
जो लोग नज़रें टिकाए हुए थे उनको मालूम है, दरअसल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ED के समन के खिलाफ जो रीट दायर किया है सुप्रीम कोर्ट में, उस पर आज सुनवाई होनी थी, लेकिन उसके पहले ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जो है सुप्रीम कोर्ट चले गए और उन्होंने एक आवेदन दिया कि उनका जो वकील है उनकी तबीयत खराब हो गई है और उसके वजह से आज जो सुनवाई होने वाली है उसमें वो शामिल नहीं हो पाएंगे। एक सप्ताह का समय मांगा गया मुख्यमंत्री के वकील जो दूसरे आज जो पेश हुए उनके द्वारा, लेकिन एक सप्ताह का समय नहीं दे करके जो है अगले सोमवार का समय दिया गया है और सोमवार को ये सुनवाई होगी। दर्शकों को मालूम है कि ED जिस तरीके से ज़मीन घोटाले मामले में मुख्यमंत्री को समन कर रही है, लगातार तीन समन अब तक हो चुका है। आठ अगस्त को पहली समन ED ने किया था मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को और चौदह अगस्त को बुलाया था। इसके बाद आपको मालूम है कि फिर से चौबीस अगस्त को बुलाया गया मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को और उसके बाद नौ सितंबर को बुलाया गया था, जबकि ये तीनों समन पर जो है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ED का सामना करने नहीं गए ED कार्यालय। बाकायदा पहले समन पर तो ED को एक तरीके से अगर आप कहें तो धमकाते हुए कड़े तेवर में एक पत्र उन्होंने लिखा और सीएमओ के एक व्यक्ति के द्वारा जो है ed office में उन्होंने उस पत्र को भिजवाया और कहा कि आपने जो समन भेजा है वो इलीगल है और इसके खिलाफ हम जो है का, कानूनी कार्रवाई भी करेंगे और ऊपर में जो इनके पास जो विकल्प है उसको अपनाएंगे। इसके बाद आप देखे होंगे कि जब 24 तारीख को इनको बुलाया गया तो फिर से वो गए और ED के अधिकारियों को जानकारी दिया उन्होंने कि मैं आपके समन के खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट चला गया हूँ। और फिर से जब इसको ये नहीं माना गया, चूँकि माना यही जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट जब सीएम गए हैं, चूँकि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जमीन घोटाले मामले में एक बार ED का सामना कर चुके हैं दो हज़ार बाईस में, तो वो एक संदेश दे रहे थे कि देखिए ऐसा नहीं है कि ED के सामना करने से मैं बच रहा हूँ, ED के सवालों का जवाब पहले भी दिया हूँ। तो वो फिर से जाकर के जो है यह एक परसेप्शन बनाने की कोशिश कर रहे थे कि मैं चूंकि सुप्रीम कोर्ट में हूं तो ऐसे में ED को जो है इंतज़ार करना चाहिए, लेकिन ED इंतज़ार नहीं की। अमूमन हम लोग पत्रकार बिरादरी और दूसरे जो तबके के लोग हैं वो भी ये मान रहे थे कि अब जबकि मुख्यमंत्री सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं तो ED शायद सुप्रीम कोर्ट के निर्देश आने तक जो है अभी चुप बैठेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और तीसरा समन जारी कर दिया गया। तो तीसरे समन जारी करने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के द्वारा जो पत्र लिखा गया था उसमें थोड़ी नरमी आई, जो ईडी को पत्र भेजा गया उसमें यही कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट का जो निर्देश आएगा उस पर मैं विचार करूंगा और उसके निर्देश के अनुरूप जो है काम करेंगे। लेकिन अभी तक तो कुछ हुआ नहीं। और अब जबकि आज सुनवाई होनी थी सुप्रीम कोर्ट में मुख्यमंत्री के ही रीट पे, तो मुख्यमंत्री के द्वारा पहले ही एक बात बताई गई सुप्रीम कोर्ट को कि भाई तबीयत खराब है।
अब क्या हो सकता है, क्या ईडी चौथा समन कर सकता है इस बीच?
नहीं, ईडी चौथा समन भी कर सकती है, पांचवा समन भी कर सकती है, और नहीं तो ईडी जो है पहले समन के बाद भी कार्रवाई कर सकती है। देखिए अब ईडी का क्या है, ईडी को अगर लगेगा कि अगर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मदद नहीं कर रहे हैं, ठीक ढंग से जो है जो जांच प्रक्रिया बढ़नी चाहिए उसमें वो हेल्प नहीं कर रहे हैं, तो ईडी जा सकती है कोर्ट के पास। उसके पास विकल्प पहले समन पे मुख्यमंत्री जब नहीं आए थे तब भी यह विकल्प था, दूसरे समन के बाद भी विकल्प था। कहने का मतलब यह है कि कोई ज़रूरी नहीं है कि तीन समन के बाद ही ईडी कोई कड़ी कार्रवाई कर सकती है, पहले समन के बाद भी कर सकती थी। लेकिन चूंकि मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, राज्य के सबसे बड़े संवैधानिक पद पे वो हैं, और दूसरी बात जो उनका बैकग्राउंड एक तरीके से देखा जाता है, चूँकि आप क्राइम भी कवर किए हैं, कोई भी अपराधी जब पकड़ा जाता है या फिर नाम आता है तो देखा जाता है कि इसका हिस्ट्री क्या रहा है। तो हिस्ट्री तो एक तरीके से अगर देखिए तो ईडी के सवालों का उन्होंने सामना किया है। और मुख्यमंत्री ये बार बार देखिए, दरअसल है क्या कि ईडी के समन को जो है ये इलीगल बता रहे हैं और ये बोल रहे हैं कि ये गैरकानूनी तरीके से समन किया जा रहा है और एक तरीके से पॉलिटिकल परसेप्शन बनाने की कोशिश हो रही है। अब ये जो टाइम टेकिंग का जो प्रक्रिया है, जिसको लोग बोल रहे हैं कि ये मुख्यमंत्री जो है टरकाना समझते होंगे अगर कि भाई इसको टालो, तो एक टालने की जो कोशिश है, पिछले आठ अगस्त से ही जो ईडी का जो आया इनके पास समन और उसके बाद लगातार इसको टाला जा रहा है किसी न किसी तरीके से। आपको याद होगा कि जब ज़मीन घोट माफ़ कीजिएगा, अवैध माइनिंग वाले मामले में जब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ हुई थी 2022 में, 17 नवंबर शायद वो दिन था, तो उससे पहले भी एक तरीके से लगातार जो है मुख्यमंत्री हेमंत टालने की कोशिश कर रहे थे। उस दौरान आपको याद होगा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की माँ की तबीयत खराब थी और वो दूसरे स्टेट में उनका इलाज चल रहा था, उसको लेकर के ये अपना पक्ष रखे थे। और भी कई सारे ऐसे मुद्दे थे जिसके आधार पे जो है मुख्यमंत्री समय ले रहे थे।
अभी भी वही चीज़ें देखी जा रही है। मुझे जो समझ है कि सुप्रीम कोर्ट में जो अब सोमवार को जो होना है, अगर सुनवाई होती है उस दिन इनके वकील जाते हैं और जो निर्देश आएगा तो हो सकता है कि मुख्यमंत्री उसके बाद ईडी जाएं, या फिर इनको एक उम्मीद ये भी है कि इनको राहत मिल जाए, क्योंकि ये बोल रहे हैं कि जो ज़मीन घोटाला जो का जो मसला है ऑलरेडी सारा कुछ पब्लिक डोमेन में है, जो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हाँ सब पहले भी बता चुके हैं।
और हम पहले भी बता चुके हैं सब चीज़।
तो इस तरीके से ये चीज़ें हैं, लेकिन ये जो पूरा टाइम जो ये जो टेकिंग जो हो रहा है, जो टाला जा रहा है, पूरा का पूरा जो है ध्यान जो है इसी पे है कि मुख्यमंत्री आखिरकार क्यों ये टालने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उनको ये लग रहा है कि भाई ठीक है सुप्रीम कोर्ट से उनको राहत मिल सकती है, तो आज जो सुनवाई होनी थी इसके पहले चले जाना कि मेरी मेरे वकील का तबीयत ख़राब है, तो ये सब जो चीज़ें हैं वो लोगों के मन में जो है वो सवाल पैदा कर रहा है। तो फिलहाल तो अब इंतज़ार करना होगा मंडे तक का सनी, और मंडे को ही स्पष्ट हो पाएगा कि इसमें सुप्रीम कोर्ट का क्या रुख होता है।
तो बिल्कुल देखिए, सोमवार को अब जब सुनवाई होगी <clears throat> तो उसके बाद ही ये पता चल पाएगा कि अब आगे क्या होगा। क्या सुप्रीम कोर्ट ईडी को कुछ निर्देश देता है, या फिर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जो है अपने तरफ से कोई निर्णय लेते हैं, या फिर इस बीच ईडी कोई और समन करता है। तो अब देखना होगा कि अगले कुछ दिनों में क्या कुछ होता है।
अभी अभी तो बीच में अब मुझे नहीं लगता है कि समन ईडी करने जा रही है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी ये तैयार हो गई कि भाई यहाँ सुनवाई होना है, मंडे का समय भी है, तो ऐसे में मुझे नहीं लगता है कि ईडी अब बीच में जो है कोई इंटरफेरेंस करेगी और अलग तरीके से कोई समन जारी करेगी।
बीच में नहीं कर सकता।
लेकिन चूंकि ठीक है, बहुत सारे अधिकार ईडी के पास हैं, आपको मालूम है कि इसके पहले भी तकरीबन 18 दलों का एक प्रतिनिधिमंडल गया था सुप्रीम कोर्ट ईडी के जो कार्रवाई कर रही है। चूँकि ईडी पे लगातार जो विपक्ष के लोग हैं, जो इंडिया अलायंस के तौर पे अब जाने जाते हैं, उनके द्वारा बार बार ये बोला जाता है कि भाई विपक्ष के लोगों पे ही ईडी कार्रवाई कर रही है। तो ये सब एक चीज़ है, हालांकि सुप्रीम कोर्ट में इसको सुना नहीं गया था, तो अब चूंकि ये इंडिविजुअल्स का मसला है और मुख्यमंत्री खुद गए हैं, तो सुप्रीम कोर्ट में मंडे को स्पष्ट हो जाएगा कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का इस मसले पे रुख रहता है।
शुक्रिया, आप देख रहे थे फॉलोअप।
The followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.